Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो Directorate of Education GNCT of Delhi की तरफ से 21 अक्टूबर 2021 के लिए ईवीएस की वर्कशीट है, worksheet number 93 B, class four के लिए वर्कशीट है। टेक्स्ट बुक का नाम है लुकिंग अराउंड और यूनिट सेवन है फ्रॉम thewindow. यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, साथ में दिए गए चित्र को देखकर आप क्या समझ पा रहे हैं? तो ये चित्र दिया गया है। जी हाँ, लाउड स्पीकरों की तेज़ आवाज़ से व्यक्ति को परेशानी हो रही है। तो इस चित्र में क्या दिख रहा है आपको कि जो लाउड स्पीकर है उसकी तेज़ आवाज़ से इस व्यक्ति को परेशानी हो रही है। क्या आपको पता है कि किसी भी प्रकार की अनुपयोगी ध्वनि यानी कि नॉइज़, जिससे मानव और जीव जंतुओं को परेशानी होती है, ध्वनि प्रदूषण यानी कि नॉइज़ पॉल्यूशन कहलाती है। तो कोई भी तरह की अनुपयोगी ध्वनि होती है जिसको कि हम नॉइज़ बोलते हैं, उससे अगर मानव और जीव जंतुओं को परेशानी होती है तो वो ध्वनि प्रदूषण यानी कि नॉइज़ पॉल्यूशन कहलाती है। आज हम ध्वनि प्रदूषण के कारणों यानी कि कॉजेज़ के बारे में जानेंगे। तो ध्वनि प्रदूषण के कॉजेज़, उसके कारण क्या होते हैं, ये हम पढ़ेंगे। ये देखो, पहला प्रश्न क्या है हमारे पास, आपको ध्वनि प्रदूषण के कारणों से संबंधित कुछ चित्र नीचे दर्शाए गए हैं। तो ये ध्वनि प्रदूषण से संबंधित कुछ नीचे चित्र दिए गए हैं। संकेत बॉक्स की सहायता से इनके नाम पहचान कर क्रम अनुसार अपनी कॉपी में लिखिए। तो ये संकेत बॉक्स में इनके नाम है, तो आपको इनको सही पहचानना और क्रम अनुसार जैसे नंबर वन पे जो है वो लिखना है और इस तरीके से आपको अपनी कॉपी में इनको लिखना है। तो देखो ये क्या है, नंबर वन, नंबर वन वाला क्या है यहाँ पे, ये यातायात के साधन या मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, तो ये आप लिखेंगे, ठीक है। दूसरे नंबर पे ये क्या है, ये है लाउड स्पीकर, या ये हिंदी में है और ये इंग्लिश में लिखा है, तो इसको आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। तीसरे नंबर पर ये क्या है, देखते हैं तीसरे नंबर पे कौन सा, ये हमारा ऊंची आवाज़ का संगीत या लाउड म्यूजिक। चौथे नंबर पर फिर ये क्या है, तो चौथे पे क्या है, ये पटाखे या क्रैकर्स। पांचवें नंबर पे फिर ये क्या है, कारखाने या फैक्ट्रीज। और छठे नंबर पे ये क्या है, ड्रिल मशीन, या जो इंग्लिश में आप ड्रिल मशीन इस तरीके से लिखेंगे। तो इसी तरीके से ये आप क्रम अनुसार नंबर वन ये, नंबर टू ये, थ्री ये, फोर ये, फाइव ये और सिक्स ये, इनको आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। और अगर हो सकता है आपसे, आप पॉसिबल है तो आप ये चित्र भी बना सकते हैं। अब आगे देखते हैं, दूसरा प्रश्न क्या है फिर हमारे पास, बच्चों ज़रा सोचिए कि अत्यधिक शोर किस प्रकार स्वास्थ्य के लिए हानिकारक यानी कि हार्मफुल होता है, तथा अपने अध्यापक या अध्यापिका की सहायता से ध्वनि प्रदूषण से स्वास्थ्य पर होने वाले कोई तीन दुष्प्रभाव यानी कि साइड इफ़ेक्ट्स लिखिए। तो आपको सोचना है कि कैसे ये ज़्यादा शोर जो है हमारे स्वास्थ्य के लिए हार्मफुल होता है, और आप अपने अध्यापक या अध्यापिका की सहायता से जो ध्वनि प्रदूषण से स्वास्थ्य पर होने वाले कोई भी तीन साइड इफ़ेक्ट आप लिखेंगे। तो देखते हैं हम, पहला साइड इफ़ेक्ट क्या होता है हमारे स्वास्थ्य पर इसका, कि ज़्यादा शोर के कारण मनुष्य को उच्च रक्तचाप हो सकता है। जो ये ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम सुनी होगी ना आपने, बीपी वगैरह की, तो हाई बीपी अगर होता है तो वो ज़्यादा शोर उसका एक कारण होता है। दूसरा है ज़्यादा शोर से हृदय रोग हो सकता है, हार्ट की कोई भी प्रॉब्लम जो है वो ज़्यादा शोर से हो सकती है। और तीसरा है ज़्यादा शोर से आँख की पुतलियों में खिंचाव हो सकता है। तो देखो ये पुतलियों की स्पेलिंग जो है इसको ठीक कर लेना, ये इस तरीके से लिखा जाएगा पुतलियों, और खिंचाव की भी किस तरीके से आएगी, खिंचाव, ठीक है। तो ये स्पेलिंग्स यहाँ पर ये दोनों ठीक कर लेना। अब क्या है, ज़्यादा शोर से आँख की पुतलियों में भी खिंचाव हो सकता है, हमारी आँखों पर भी असर पड़ता है ज़्यादा शोर से, ठीक है। तो इस तरीके से ये तीनों जो हैं इसके दुष्प्रभाव हो सकते हैं, साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं ध्वनि प्रदूषण के हमारे स्वास्थ्य पर। अब एक एक्टिविटी है, स्टॉप नॉइज़ पॉल्यूशन पर एक पोस्टर बनाइए और अपने अध्यापक और अध्यापिका के साथ साझा कीजिए। आप एक पोस्टर बना सकते हैं स्टॉप नॉइज़ पॉल्यूशन की, ध्वनि प्रदूषण को रोके कैसे, तो इस पर आप एक पोस्टर बनाएंगे और अपने टीचर के साथ जो इसको शेयर करेंगे। और अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा कि बच्चों को तेज़ आवाज़ करने वाले उपकरणों का प्रयोग न करने के लिए प्रोत्साहित करें, कि बच्चे जो है ज़्यादा तेज़ आवाज़ वाले जो उपकरण हैं उनका उपयोग ना करें, इसके लिए आप उनको प्रोत्साहित करेंगे। तो आशा है आपको ये वर्कशीट समझ में आई होगी। और इसी के साथ साथ कोरोना से संबंधित क्या मैसेज रहेगा कि keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स, तो छः फीट या दो गज़ की शारीरिक दूरी सभी को बनाकर रखनी है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।